नमस्ते, हमने left hand piano पे तयार कर लिया है, हमने right hand तयार कर लिया है इस वीडियो में सीखेंगे दोनों हातों को एक साथ कैसे बजाएंगे left hand के उपर हम exercise बिले कर रहे हैं, right में भी कर रहे हैं लेकिन जब दोनों को एक साथ बजाने के बारी आती है, तो दिमाग इधर उधर चला जाता है तो इसको कैसे हम साही करें और इसकी कैसे practice करें सबसे main चीज है और सबसे pro tip है, कि इसकी आप speed कम कर लिजे speed कम करेंगे, time जदा मिलेगा, focus अच्छे से होगा कैसे करना है, देखते हैं left hand में C major scale, मतलब C की का जो हमारा scale है, जो हम अब तक practice करते आ रहे हैं left hand में वो, right hand में भी same और जिस समय आप left hand में जिस octave पे जो keep बजा रहे हो, मान लिजिए दूसरे octave में बजा रहे हैं और जदर हम fourth octave बजा रहे हैं अनुको एक साथ बजाए, और फिर धीर धीर आगे बढ़े second or third octave में भी करते हैं once again speed को जीरे करते हैं metronome के साथ करते हैं, चलो metronome voice दो ले लेता है अब यह हम metronome ले लेता है, 90 का है इतर, चीक है तो 80 का ले लेता है इस तरीके से आप practice कर सकते हैं, यह भी speed लगे तो 70 कर दो, और अभी कुछ दूसरी exercise करते हैं इसी के उपर इसाँ इसाए कि दूसरा तरीका है दोनों हाथ साथ में बजाने का कि लेफ फंट में सिर्फ C की को प्रेस करते रहूं जिसमें आप को अगले बार रहा जंच करना हो एक बार स्किप करना है जिसमें अब उठीड यह क्योंकितेये तूनि जिसमें इसमें साथ अधिक वाणि को घर लेंगी यहां नीकाल को में हमारी वही में सकेल ठीक है, ठीक है, वन, टू, ठीक है, इस तरह, अब राइट हेंड में हमारी वही स्केल, या फिर जैसा मैंने पता है, वहीं कि इस हमारी अगले लेशंस में, अगले विडियो समें इसको किस तरहके से वीडियो कर सकते कर सकते हैं, अडियो, गजसे बया है, आध वीडियोока है, और जयए साथ आध लीज़ के लिए इसको हम सीखेंगे, भूनी बहुत नोगी पर संर अच्छे लूंप भी आता है वह भी है वो सब कर गर पर अपने कीबोर्ड के उपर मिलता हूं मैं आप से अगले वीडियो में बहुत ही जल तब तक लिए आप सभी का धन्यवाद नमस्ते